डाउ फ्यूचर्स ठीक है सर, हल्की बढ़त के साथ ट्रेड कर रहे हैं। नैस्डैक फ्यूचर्स में भी कुछ मामूली एक्शन बन रहा है। एसएनपी फ्यूचर्स भी स्टेबल हैं, तो अमेरिकी फ्यूचर्स तो आपको स्टेबल दिख रहे हैं। यूरोप के बाजार में भी खराब सिचुएशन नहीं है, थोड़ा आपको फ्रांस वीक दिखेगा, अदरवाइज यूके और जर्मनी आपको ठीक दिखेंगे। एशिया में थोड़ा मिला जुला कारोबार था, हालांकि ज़्यादातर एशिया के बाजारों में कुछ ज़्यादा एक्शन नहीं था। जापान जो खुला हुआ था वहां पर ऑफकोर्स बड़ी गिरावट है, डेढ़ परसेंट का कट रहा। आ, हम भी फ्रंटलाइन इंडेक्स पर कमजोर हैं, मिड कैप स्मॉल कैप पर ठीक है। बताएं सर क्या करना है इस समय?
हम्म, दीप देखिए डेटा क्या कह रहे हैं पहले वो समझा देता हूँ आपको। 19,500 के नीचे की रिस्क थोड़ी कम है, तो तीन बजे तक अगर हम 19,500 नहीं तोड़ते तो क्लोजिंग उसके ऊपर होनी चाहिए और होने की संभावना भी पूरी है, आ, क्योंकि 19,500 के पुट पर एक करोड़ पंद्रह lakh share highest open interest है पुट में। उन्नीस छह सौ के ऊपर भी आप बंद होने में मुश्किल देखेंगे क्योंकि उन्नीस हज़ार छः सौ के लेवल पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कॉल्स में है, एक करोड़ अठारह लाख शेयर लगभग बराबरी का। ज़्यादा संभावना है कि आप उन्नीस पाँच सौ के आसपास ही वक्त बिताते हुए दिखें, पाँच पंद्रह पॉइंट इधर पाँच पंद्रह पॉइंट उधर। क्यों?
ओके,
उन्नीस पाँच सौ पचास के पुट और कॉल दोनों पर अठहत्तर लाख शेयरों का बराबर का ओपन इंटरेस्ट है, इसलिए लगभग लगभग यहीं पर आप उन्नीस पाँच सौ पचास के आसपास पाँच पच्चीस पॉइंट ऊपर नीचे में आप क्लोजिंग देखेंगे।
ठीक है।
ये आपके लिए Nifty का। फर्ज करें उन्नीस पाँच सौ के नीचे टिक टिक गए, निकल गए आप तीन बजे के पहले और कमजोरी बढ़ जाए तो, तो फिर यह है कि उन्नीस हज़ार चार सौ पैंसठ पैंतीस पॉइंट के रिस्क और है नीचे। उन्नीस छह सौ पार करके टिक गए तो संभावना कम है, लेकिन हो गए तो उन्नीस छह सौ पैंतीस तक की पैंतीस पॉइंट की जगह है, संभावना दोनों की कम है। अगर हो रहा भी है तो नीचे की तरफ का ज़्यादा दिख रहा है अभी तो, वैसे लगता नहीं मुझे कि अभी तक तो देखिए कितने दिन हो गए बताऊँ मैं आपको, खाली एक दिन छोड़ दीजिए, नहीं एक भी दिन मत छोड़िए, एक भी दिन नहीं, पिछले 19 trading सेशन से दीप उन्नीस पाँच सौ के ऊपर हम बंद हो रहे हैं, 19 trading सेशन, 19
उन्नीस बहुत बड़े हैं।
और क्या चाहिए, तो 19 trading सेशन तो संभावना पूरी कि आज भी आप 19,500 के ऊपर ही बंद होंगे।
और क्या चाहिए, सही बात है सर, बिल्कुल। लेवल सब
डन।
ठीक है, गॉट it,
अब आइए Bank Nifty, कहाँ पे आप चौवालीस तीन सौ पचास जहाँ है यहीं पे सपोर्ट है, चवालीस दो सौ, चवालीस तीन सौ इस रेंज में सपोर्ट है। वजह है कि चवालीस तीन सौ के पुट पर चवालीस लाख शेयर है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। ऊपर में चवालीस चार सौ, चवालीस पाँच सौ के रेंज में रुकावट है, इक्यावन लाख शेयर चवालीस पाँच सौ पर। सो बेसिकली इसको न चवालीस दो सौ के नीचे जाना है, न चवालीस छः सौ के ऊपर आना है। ये तीन सौ चार सौ पॉइंट के रेंज में टाइम पास करना है। इनफैक्ट चवालीस पाँच सौ भी नहीं पार करना है, चवालीस दो सौ, चवालीस पाँच सौ यही रेंज Bank Nifty की भी रहेगी। तो ज़्यादा संभावना ये है कि आप चवालीस हज़ार तीन सौ के आसपास ही यहाँ पर आप क्लोजिंग होते हुए देखें। ये दोनों तरफ के आपके डेटा।
गॉट it sir, ठीक है। चलिए रेंज और लेवल्स आपको मिल चुके हैं।